भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन international one day series मार्च बारह से खेली जाएगी, यानी कि बारह मार्च से इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच वनडे सीरीज खेली जाएगी। आपको बता दें कि इस दौरान तीन मैचेस खेले जाएंगे और इस सीरीज के दौरान भारत के नियमित कप्तान virat kohli को आराम दिए जाने की संभावना है। rohit sharma का भी पिंडली में चोट की वजह से इस सीरीज में खेलना मुश्किल है। इसके चलते kl rahul को इस वनडे सीरीज में team india के कप्तान नियुक्त किए जाने की संभावना है। आपको बता दें, लिमिटेड ओवर्स की इस सीरीज में टीम के नियमित कप्तान virat kohli और उप कप्तान rohit sharma नहीं रहेंगे। इसके चलते पांच साल में पहली बार भारतीय टीम को नया कप्तान मिल सकता है। इन दोनों को छोड़कर प्रेजेंट team india के किसी भी सदस्य ने टीम की कमान नहीं संभाली है। न्यूजीलैंड के खिलाफ पांचवें वनडे के दौरान जब टीम के कार्यवाहक कप्तान rohit sharma मैदान से बाहर थे, तब kl rahul ने ही team india की कमान संभाली। इसके जरिए भारतीय टीम प्रबंधन ने यह संकेत दिए कि kl rahul को भारत के भविष्य के कप्तान के रूप में देख सकते हैं। kl Rahul I P L twenty twenty में किंग्स इलेवन की कमान संभालने वाले हैं। इन सब बातों के मद्देनजर यह तय दिख रहा है कि अगर virat kohli और rohit sharma दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन वनडे मैचों की सीरीज में नहीं खेले तो kl rahul को पहली बार भारतीय टीम का नेतृत्व यानी कि कमान कप्तान बनाया जाएगा। वैसे तो शिखर धवन और श्रेयस अय्यर और मनीष पांडे को भी कप्तानी की संभावित दावेदार के रूप में देखा जा सकता है, लेकिन इन तीनों खिलाड़ियों में शिखर धवन सबसे सीनियर खिलाड़ी हैं। वे निदाहास ट्रॉफी और एशिया कप दो हज़ार अठारह में टीम के कप्तान रह चुके हैं। वे इंडिया ए, सनराइजर्स हैदराबाद और दिल्ली कप्तान के पैच और दिल्ली के कप्तान रह चुके हैं। श्रेयस अय्यर लंबे वक्त तक भारत के कप्तान रहे। वहीं ipl में दिल्ली कैपिटल्स की दो साल से कप्तानी कर रहे हैं। तो मनीष पांडे के नेतृत्व में कर्नाटक ने विजय हजारे और शहीद मुश्ताक अली ट्रॉफी के खिताब हासिल किए। उनके नेतृत्व में भारत ए ने सत्ताईस मैचों में से इक्कीस मैचों में जीत दर्ज की। तो अब ऐसा लग रहा है मानो अगर virat kohli और rohit sharma इस टीम में नहीं होंगे, अगर वो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ मैचेस नहीं खेले, तो हो सकता है कि kl rahul को ही team india का कप्तान नियुक्त किया जाए। next9sports की रिपोर्ट।